गुड मॉर्निंग अरे, आज कलर चेंज हो गया। अरे, खो गया हमारा ब्लैक वाला। ठीक है, हम ले आएँगे आज नया। चलो स्टार्ट करते हैं। भैया <clears throat> सर्कुलर मोशन फिर से आ गया है, लेकिन इस बार क्या है? कुछ नया है। ये क्या लिखा हुआ है? डायनामिक्स। डायनामिक्स मतलब इस बार हम फोर्सेस की बात करेंगे। भाई चैप्टर कौन सा पढ़ रहे हैं? न्यूटन लॉ पढ़ रहे हैं। नेट फोर्स क्या होता है? मास इनटू एक्सेलरेशन। हमको पता है गोल गोल घुमाने में, याद करो भैया, सर्कुलर मोशन में अगर हम यूनिफॉर्म की बात करें, किसकी? यूनिफॉर्म की। भैया गोल गोल घूम रहा है ना, है ना, ऐसे मान लो गोल गोल घूम रहा है, तो अभी ऊपर जा रहा है, बाद में यहाँ पे जाएगा, तो डायरेक्शन क्या हो रही है? चेंज हो रही। डायरेक्शन चेंज हो रही है तो वेलोसिटी भी क्या हो रही है? चेंज। वेलोसिटी क्या है? वेक्टर। और वेलोसिटी चेंज हो रही है मतलब कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन होगा, होगा। तो अगर एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन कहाँ से आता है? फोर्स से आता है, फोर्स से। तो एक फोर्स भी चाहिए, उस फोर्स को हम बोलते हैं सेंट्रीपेटल फोर्स। नाम में ही है सेंट्री, सेंट्री मतलब टुवर्ड्स द सेंटर। कहाँ लगता है वो हमेशा? Towards the centre, F C बोलते हैं उसको, सेंट्रीपेटल फोर्स। तो अब सर्कुलर मोशन ही है पूरी क्लास में, एक लेक्चर में। अब उसके क्या होते हैं, उसमें बहुत सारी पॉसिबिलिटी होती है, सारी पॉसिबिलिटी कवर की है हमने होपफुली। चलो बात कर लेते हैं सेंट्रीपेटल फोर्स की। अब समझना, डिटेल्स पे ध्यान दो, ठीक है। इट इज द फोर्स, ठीक है, नाम में फोर्स है, required. It is the force required, ये फोर्स चाहिए गोल गोल घुमाने के लिए, ये फोर्स चाहिए, ये फोर्स नहीं होगा गोल नहीं घूमेगा। It is a force required to move a body in a uniform circular motion. अगर यूनिफॉर्म गोल गोल घुमाना है, भले स्पीड चेंज नहीं हो रही लेकिन डायरेक्शन चेंज हो रही है ना, डायरेक्शन चेंज हो रही है तो वेलोसिटी चेंज हो रही है, तो फोर्स चाहिए। और ये फोर्स कहाँ होता है? Always towards the, towards the centre. ये सिर्फ क्या चेंज करता है? डायरेक्शन, स्पीड चेंज नहीं करता है। Only changes speed, ठीक है। ओ sorry, only changes direction, never changes speed, ठीक है। सिर्फ गोल गोल घुमा रहा है, स्पीड चेंज नहीं कर रहा। चलो फोर्स याद करो, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? मास इनटू एक्सेलरेशन। तो मास, ये हो गया मास, ये हो गया तुम्हारा मास, और ये वी स्क्वायर बाई are क्या है? देखो हम बता दे रहे, सेंट्रीपिटल फोर्स होता है मास इनटू सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, और हमने पढ़ा है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कितना होता है, V square by R. Proof पे मत जाओ, बहुत लंबा प्रूफ है, है ना। डिफरेंशिएशन से आता है, दो बार करना पड़ता है differentiation. You hate differentiation, I also hate, नहीं I love math, पर ठीक है। एम आर ओमेगा स्क्वायर, दो फॉर्मूले थे सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के, है ना, वी स्क्वायर बाई are और आर ओमेगा स्क्वायर लिख दिए दोनों, तो दो फॉर्मूले बन गए, M V square by R और एम आर ओमेगा स्क्वायर। जो जहाँ लगे सही लगा दो। अभी आर रुक जाओ, एम क्या है मास, आर क्या है रेडियस, we क्या है स्पीड, और ओमेगा क्या है एंगुलर स्पीड। ये बात क्लियर है? ठीक है। The force required to keep a body in uniform circular motion is, लो, ठीक है, साफ साफ बात है। अब देखो ऐसा है, दुनिया में कहाँ गोल गोल घूम रहे हैं, अर्थ घूम रही सन के अराउंड, ठीक है। अब समझना, सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए, यानी इसका मतलब क्या है, अगर कोई बॉडी जिसका मास क्या है, जिसका मास एम है, जिसका मास क्या है एम, वो आर रेडियस के गोले में, एक जिसका मास एम है आर रेडियस के गोले में we speed चल रही है, किस स्पीड से, we speed से, तो उसको घुमाने के लिए जो फोर्स चाहिए वो कितना चाहिए, V M V square by R. ये बात समझ में आती है? बॉडी का मास एम है, स्पीड we है, रेडियस are है, तो कितना फोर्स चाहिए, M V square by R. Provide कौन करेगा? एम मास की बॉडी को we speed से गोल गोल घुमाने के लिए आर रेडियस में कितना फोर्स चाहिए, इतना फोर्स चाहिए। प्रोवाइड कौन करेगा? कोई भी कर सकता है प्रोवाइड, है ना, डिपेंडिंग ऑन the situation. जैसे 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 याद करो, सन है, धरती गोल गोल घूम रही है, कौन घुमा रहा है? ग्रेविटेशनल फोर्स, है ना। और ये हमारा चार्जर है, ये हमारा वायरलेस चार्जर है, उसका, किसका? ये घड़ी का, वॉच का, लो वॉच का आ गई। इसको कौन घुमा रहा है? तार घुमा रही है, तार की टेंशन, तार काट दो कि नहीं घूमेगा, गिर जाएगा, है ना? रोड पे मुड़ते हो भैया, किसकी वजह से? चिकने रोड पे मुड़ जाओगे? नहीं मुड़ोगे ना? तुम रोड पे तेल फैला लो, है ना? अब जाओ एकदम, मोड़ने की कोशिश करो, मुड़ेगी नहीं गाड़ी, घूम जाएगी। मुड़ेगी नहीं, सीधी। अरे, ऐसी ऐसी जाएगी। ऐसी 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 ऐसी, आगे चली जाएगी, घूमेगी, घूम जाएगी, मुड़ेगी नहीं। तो मुड़ने के लिए अगर सर्कुलर टर्न मान रहे हो, अब टर्न सर्कुलर ही होता है है ना? तो भैया गोल घुमाने के लिए क्या चाहिए? सेंट्रिपिटल फोर्स। वहाँ कौन प्रोवाइड करता है? फ्रिक्शन। कौन सा फ्रिक्शन? अपन चलते हैं पैदल, कौन सा फ्रिक्शन चलते हैं? हम लोग वॉक करते हैं, कौन से फ्रिक्शन से वॉक करते हैं? काइनेटिक नहीं भैया, मूव कर रहे हैं तो काइनेटिक कहीं भी। स्लिपिंग देखो, स्लिपिंग स्लिपिंग हो रही है कि चल रहे हो? चप्पल घिस रही है क्या? अब कुछ लोग चलते ही घिस के हैं ऐसे ऐसे, पूरी वसूल करते हैं, वो नहीं। इज्जत चलो, चप्पल घिसती नहीं है, है ना? आराम से चल रहे हैं, स्लिप नहीं कर रहे हैं, स्लिप नहीं कर रहे हैं तो कौन सा फ्रिक्शन है? स्टैटिक। गाड़ी चल रही है, गाड़ी एक्सेलरेट कर रही है, कौन से फ्रिक्शन से? पहिया घिस रहा है क्या? नहीं ना। स्टैटिक। कौन सा फ्रिक्शन? स्टैटिक, काइनेटिक नहीं। जब डोनट मारो या बिल्कुल ड्रिफ्ट मारो कार से, है ना, बाइक से डोनट मारो, तो वो रोड पूरा काला हो जाता है, वहां पे टायर घिस जाता है, तब होता है काइनेटिक। नॉर्मली क्या होता है? स्टैटिक। ठीक है, तो रोड पे कोई कौन सा फ्रिक्शन होता है? स्टैटिक। तो वहां उसकी वजह टर्न करते हैं। तो प्रोवाइड कोई भी कर सकता है। ये क्या है अपन की भावना को समझो, ये क्या है? रिक्वायरमेंट है। ठीक है, ये फोर्स चाहिए गोल घुमाने के लिए। सप्लाई कौन कर सकता है? प्लैनेट्स में कौन कर रहा है? ग्रेविटेशनल भी कर सकता है। घुमा रहे हो रस्सी को, रस्सी से वो पत्थर घुमा रहे हो, है ना, वो चार्जर घुमा रहे थे, कहाँ गया वो? टेंशन प्रोवाइड कर सकती है। रोड पे कौन प्रोवाइड कर सकता है? फ्रिक्शन। नॉर्मल कोई भी हो, नॉर्मल, तो कोई भी फोर्स सेंट्रिपिटल फोर्स का रोल प्ले कर सकता है। कोई भी फोर्स सेंट्रिपिटल फोर्स का रोल प्ले कर सकता है। तो बहुत सारी सिचुएशन देखेंगे, कभी ये, कभी ये, अभी ग्रेविटेशन चैप्टर आएगा तब ये बात देखेंगे, ठीक है, अभी नहीं देख रहे, अभी ये सब देखेंगे, नॉर्मल, टेंशन, फ्रिक्शन, ठीक है, आज की डेट क्लास में, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। रोड पे टर्न ले रहे हैं भैया, टर्न देखो कैसा है, देख लो, दिख रहा तुम्हें? गोल गोल नहीं है, ठीक है? तो भाई छोटा टर्न हो, पूरा सर्कल नहीं है, हम मान रहे, लेकिन जब तक टर्न ले रहा तब तक सर्कुलर है, है कि नहीं है? तो अब हमें इसका डायग्राम वायग्राम बनाना है, है ना, इस पर रिसर्च करनी है, पीएचडी करनी है। क्या करनी है? पीएचडी। इसका फुल फॉर्म पता है पीएचडी का? ठीक है, चलो स्टार्ट करें। एफ हम लिए बना के ले आए पहले से ही, दिख रहा है क्लियर? रुको, हाँ दिख तो रहा है। चलो, एक गाड़ी है वो टर्न ले रही है, ठीक है, टर्न ले रही है, क्या ऊपर नीचे हो रही है? नहीं। तो वाई में नेट फोर्स कितना है? जीरो वर्टिकल में। ऊपर कितना लग रहा? नॉर्मल। नीचे कितना लग रहा? एम जी। तो वाई में नेट फोर्स क्या है? जीरो। तो नॉर्मल कितना हो जाएगा? इसको एन वन लिख लेते हैं, एम जी, ठीक है। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं, ये बन गई फर्स्ट इक्वेशन। अब ये बताओ, अगर ऐसे टर्न ले रही है तो सेंटर की तरफ कितना फोर्स चाहिए? M V square by R. अगर गाड़ी की स्पीड we है, we speed से जा रही है आर रेडियस में, तो सेंटर की तरफ फोर्स कितना चाहिए? M V square by R. कौन प्रोवाइड कर रहा है? सेंटर की तरफ कौन लग रहा है? देखो भैया, सेंटर की तरफ कौन लग रहा है? अंदर को, टुवर्ड the centre कौन लग रहा है? ये बात, ये पिक्चर क्लियर है? ये फ्रंट व्यू है। कौन सा व्यू है? फ्रंट व्यू, यहां से, है ना। और ये कौन सा व्यू है? टॉप व्यू, ऊपर देख रहे हैं, गाड़ी टर्न ले रही है, तो ये ऐसे टर्न ले रही है ना, यहाँ सेंटर है, है ना, यहाँ सेंटर है, तो यहाँ सेंटर की तरफ फोर्स कितना चाहिए? M V square by R, ठीक है। यहाँ तो कौन प्रोवाइड करेगा? फ्रिक्शन। कौन सा फ्रिक्शन? स्टैटिक। तो टुवर्ड the centre कितना हो जाएगा? Net force toward the centre is equal to M V square by R चाहिए। प्रोवाइड कौन कर रहा है? स्टैटिक फ्रिक्शन। तो स्टैटिक फ्रिक्शन कितना है? M V square by R. यहां तक है तो तकलीफ? कोई तकलीफ नहीं, ठीक है। अब ये बताओ, अगर स्पीड बढ़ाते जाए, अब फ्रिक्शन रिक्वायरमेंट सप्लाई कर रहा है, जो अपन की रिक्वायरमेंट है गोल घुमाने के लिए M V square by R, कौन प्रोवाइड कर रहा है? फ्रिक्शन प्रोवाइड कर रहा है। रिकॉर्डिंग हो रही है? हाँ ठीक। <clears throat> हाँ ये प्रोवाइड कर रहा है। अगर हम स्पीड बढ़ाते जाएँ, अगर हम लेट से स्पीड को बढ़ाएँ, ये बताओ स्पीड बढ़ाओगे, मास वही है रेडियस वही है, मास वही है रेडियस वही है, स्पीड बढ़ाओगे तो फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी, तो फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट भी बढ़ेगी, है ना। अगर स्पीड भैया मैक्सिमम कर दें, मैक्सिमम स्पीड कर दें, तो फ्रिक्शन भी क्या हो जाएगा? मैक्सिमम। तो मैक्सिमम फ्रिक्शन कौन सा होता है स्टैटिक में? लिमिटिंग। कौन सा होता है? लिमिटिंग। अगर स्पीड मैक्स रखोगे तो लिमिटिंग फ्रिक्शन लगेगा, मैक्स का होल स्क्वायर बाय are. ये बात समझ में आती है? आती कि नहीं आती? ये मैक्सिमम रख दी स्पीड तो ये भी क्या हो गया? मैक्सिमम, ठीक है। अब लिमिटिंग फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी होती है? क्यों? म्यू एन कितनी होती है? Mu N. तो हमारा लिमिटिंग फ्रिक्शन किसके बराबर? एम वी मैक्स का whole square by R. Since limiting friction is equal to M V max का whole square by R. Limiting को रख दो उठा के, म्यू एन वी मैक्स का whole square by R. N कितना था चचा? एन कितना था? एन, एन वन जो तुम्हें सही लगे एन ही लिख दो अभी के लिए, कोई दिक्कत नहीं। डा, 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 डा। ठीक है। एन कितना था? एम जी, तो mu M G M V max का whole square by R. M से एम गया भैया, वी मैक्स का होल स्क्वायर कितना आ जाएगा? एक तरफ कर लो, mu G R, mu R G, ठीक है। या ऐसे याद कर सकते हो कि क्या, ऐसे याद कर सकते हो कि वी मैक्स का होल स्क्वायर बाय are कितना आ गया? म्यू जी। याद करो अभी अभी पिछले वाले में मैक्सिमम एक्सेलरेशन क्या आया था? म्यू जी। ये क्या है? मैक्सिमम सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन। ये क्या है? मैक्सिमम। तो ये सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन का मैक्सिमम कितना आ गया? म्यू जी। याद करो भैया, अभी भी किया दो ब्लॉक वाला system, mu G maximum acceleration था, याद हो गया? हो गया, ठीक है। अब मैक्सिमम स्पीड क्या होगी? वी मैक्स का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा?
Mu R G V max कितना हो गया? म्यू आर जी कहने का तात्पर्य ये है कि टर्न लेना है तो इससे ज़्यादा स्पीड नहीं होनी चाहिए, ये मैक्सिमम स्पीड है। इससे ज़्यादा स्पीड लोगे स्लिप कर जाओगे, क्योंकि फ्रिक्शन हार गया, फ्रिक्शन कम पड़ गया, फ्रिक्शन तुम्हें हेल्प कर रहा था ना मोड़ने में। तुम नेता हो, बहुत स्पीड से आ रहे हो, सौ किलोमीटर पर आवर, पाँच सौ किलोमीटर पर आवर उड़ते चले आ रहे हैं, कहाँ से मुड़ोगे? फ्रिक्शन ने हाथ जोड़ लिए, तुम्हें हम ना मोड़ पाएँगे। समझ में आ रही? इससे ज़्यादा स्पीड होगी तो स्लिप कर जाएगी। If speed greater than mu R G, mu G R, mu R जो लिखना लो, म्यू आर जी, और बाइक या गाड़ी या कुछ भी, कार will slip. तो यहाँ पे जस्ट स्लिप है, तो लिमिटिंग लग रहा है, इसके बाद स्लिप, ठीक है। कोई दिक्कत? टफ तो नहीं लग रहा? नहीं लग रहा, बिल्कुल इजी है, बिल्कुल इजी है। अब तुमने एक बात गौर की होगी, ये चौराहे होते हैं, चौराहा है ना, बड़े बड़े चौराहे होते हैं ना यार, कई बार तो छः सात राहें भी होती हैं, है ना, छः रोड मिक्स कर रहे होते हैं। तुम देखना लखनऊ, हम तो लखनऊ यार, लखनऊ बहुत घूमे हैं, लखनऊ के पास पास घर है हमारा, तो लखनऊ में बहुत बड़े बड़े चौराहे हैं, दिल्ली में भी बहुत बड़े बड़े, दिल्ली भी रहे हैं तीन चार साल, बहुत बड़े बड़े सर्कल बने होते हैं, गोल सा होता है चौराहा, ठीक है। तो इतना बड़ा टर्न क्यों होता है? मतलब इतना बड़ा, छोटा बनाया था चौराहा, फालतू जगह बर्बाद हो रही है। अलग बात है बीच में फाउंटेन लगा है, है ना, अच्छा लग रहा है देखने में, कोई मूर्ति लगी है सुभाष चंद्र बोस की या किसी की, है ना, डॉक्टर अंबेडकर जी, किसी ना किसी लगी होती है मूर्ति, है ना, बढ़िया, तो वो तो ठीक है, लेकिन इतना बड़ी जगह क्यों घेर ली, है ना, क्यों घेरी, इतना बड़ा रेडियस क्यों करते हैं? अब मान लो तो इसका रेडियस लार्ज क्यों होता है? रेडियस क्या होता है? रेडियस नहीं, रेडियस, रेडियस क्या होता है? लार्ज। क्वेश्चन है वाई, वाई भैया वाई, क्योंकि कॉमन सेंस, एक भाई साहब आ रहे हैं, वो स्पीड कम नहीं कर रहे हैं, नहीं हम इससे कम स्पीड चला ही नहीं सकते, है ना। कई बार तो वो पापा के परे पापा की परी, है ना, दोनों की बात कर रहा हूँ मैं, वो स्पीड कम करते ही नहीं है। तो ब्रेक कहाँ है? उन्हें स्पीड कम नहीं होती, उनकी स्पीड फिक्स है जो उसमें आ रहे हैं वो, ठीक है, अब मोड़ेंगे उसी स्पीड में। तो अगर हमको पता है फ्रिक्शन क्या होता है, M V square upon R, अगर रेडियस ज़्यादा होगा, रेडियस क्या होगा ज़्यादा, तो फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट क्या हो जाएगी, कम।
फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट क्या हो जाएगी? कम। अगर रेडियस ज़्यादा होगा तो फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट क्या हो जाएगी? कम। जब फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट कम होगी तो स्लिपिंग मतलब स्लिप होने की पॉसिबिलिटी कम है। हाँ भैया, कम फ्रिक्शन तो है, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत तब है जब फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो जाए, क्योंकि फ्रिक्शन की लिमिट होती है। अब फ्रिक्शन की लिमिट मान लो है पचास तो बीस चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। है बीस। थर्टी चाहिए, है। एट्टी मांग लोगे फ्रिक्शन तो नहीं है फ्रिक्शन एट्टी, लिमिट क्या है फिफ्टी, हो गया स्लिप। तो ज़्यादा रेडियस पे स्पीड की रिक्वायरमेंट क्या होती है? ओ सॉरी, फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट क्या होती है? कम। कम फ्रिक्शन ज़रूरत पड़ती है, आराम से मुड़ जाती है गाड़ी। ये बात समझ में आ रही? फ्रिक्शन ही मोड़ रहा है, फ्रिक्शन ही मोड़ रहा है। क्लियर है? चलो, therefore less possibility of slipping. चलो बहुत इंग्लिश लिख ली हमने इस पेज पे, आगे बढ़ते हैं। इतनी इंग्लिश तो हमें खुद नहीं आती। Why at high speeds taking sharp turn is almost impossible? लो कि भैया बहुत तेज चला रहे हैं, शार्प टर्न क्यों नहीं होगा? शार्प टर्न का मतलब क्या है? What is the मतलब ऑफ शार्प टर्न? देखो दो टर्न है, एक तो ऐसे आए, अरे यार तो एक तो ऐसे आए, एक ऐसे चले गए, और एक ऐसे आए, एक ऐसे। देखो कौन सा शार्प है, हमें दिख रहा है ये शार्प है, ये क्या है? शार्प। इसका रेडियस क्या है? बहुत छोटा है। इसका रेडियस क्या है? बहुत बड़ा है ना, ये वाला शार्प है। अब तुम समझो तुम हाई स्पीड से आ रहे हो जोश में एकदम, नहीं, धूम धूम, ठीक है, बहुत हाई स्पीड से आ रहे हो, फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट क्या हो जाएगी? M V square upon R. अब तुम्हारी स्पीड बहुत ज़्यादा है, स्पीड तुम्हारी बहुत ज़्यादा है, तो फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट क्या है? ज़्यादा, कोई दिक्कत नहीं है। अब तुम नेता हो, तुम्हें टर्न भी शार्प लेना है, तुम्हें टर्न भी क्या लेना है? शार्प। शार्प टर्न लोगे है ना, उई एकदम सीधे, ए उई, आराम से नहीं ले रहे हैं, शार्प टर्न ले रहे हैं, फोकस मार रहे हैं, हीरो बन रहे हैं। शार्प टर्न लिया भैया, रेडियस क्या है तुम्हारी? बहुत कम है। तो रेडियस अगर बहुत कम है, अपॉन में है रेडियस, डिनोमिनेटर छोटा हो गया तो वैल्यू और बड़ी हो जाएगी, तो फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा हो जाएगी, क्योंकि स्पीड ज़्यादा, फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट ज़्यादा, रेडियस कम, फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट और ज़्यादा। तो very large Friction is required मोड़ने के लिए फोकस में। इतनी स्पीड में इतना छोटा टर्न लोगे तो बहुत फ्रिक्शन चाहिए, जो है ही नहीं, जो कि है ही नहीं। कांटे थोड़े लगे हैं गाड़ी में, चिकना रोड होता है भैया, थोड़ा बहुत होता है रफ, फ्रिक्शन की लिमिट होती है, limiting friction, which is not available, which is not available, therefore impossible. ठीक है, क्लियर है? चलो, maximum speed no slipping, maximum velocity बताओ, नो स्लिपिंग। अभी देखा था वी मैक्स क्या होता है भैया, अंडर रूट म्यू आर। कल की क्लास इसलिए नहीं हो पाई थी क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी बहुत ज़्यादा, है ना, मेरा कफ हो गया था। मेरा फ्रेंड आया हुआ था, डॉक्टर, डॉक्टर, डॉक्टर है वो, है ना, अभी वो एम डी की प्रिपरेशन कर रहा है, तो वो थोड़ा पढ़ पढ़ के घर में पढ़ पढ़ के बोर हो गया था, तो वो आ गया हमारे पास, चलो घूमते घूम चलते हैं, ठीक है। घूमते रहे हम लोग दिन भर, बाइक उठाई डिंग नहीं, नहीं, है ना, और ये पतला सा, सर्दी बची नहीं, ठीक है, तो <coughs> दिन भर दवाई लिए मैं, तब थोड़ा मैं नॉर्मल हुआ हूँ। तो वो हमें सर्दी फिलॉसफी नहीं, फिलॉसफी नहीं, साइकोलॉजी पढ़ा रहे थे। उनके एम बी बी एस हो गया है, डॉक्टर है पाँच साल से, है ना, अब और पढ़ाई करने का शौक चढ़ गया, पता नहीं क्यों आई, मतलब ठीक है, पता नहीं क्यों। तो साइकोलॉजी पढ़ा रहे थे हमको, कहते तुम, तुम सब पढ़ो साइकोलॉजी, बच्चों को बताया करो, काम आएगा। मोटिवेशन यानी क्या क्या बता रहा था। हमने कहा हमें नहीं सुनना कुछ, कहता है तो पिट लो हमसे। हमने कहा पिटे, <laughs> वो भी बहुत तगड़ा है भाई, बहुत तगड़ा, मतलब हम थोड़ा दिखते ठीक ठाक है, वो पतला है, पूरे सिक्स पैक है, एट भी है, मतलब आदमी है, मशीन है, पता नहीं, डॉक्टर भी है, बहुत फिट आदमी है। तो हमें डर लग गया, हमने कहा तुम तो बता दो, तो बता रहे थोड़ा फ्री होके बता रहे तुम्हें साइकोलॉजी वाली बातें। कल बता रहा था हमको दुनिया ब्लैक एंड वाइट, कुछ लोग होते हैं उनको ब्लैक एंड वाइट दिखता है बस, हाँ ना, वन जीरो ब्लैक वाइट, है ना, वैसे नहीं होना है। हमें समझ में नहीं आया पहले, फिर उसने समझाया विस्तार, तब समझ में आया कि हाँ इसको भी अकल है यार। हमको लगता था गधा है, डॉक्टर तो बन गया पर ठीक है, <laughs> और दिमाग है उसके अंदर। चलो बताएँगे। म्यू आर जी का रूट, ठीक है, म्यू आर जी का रूट। चलो आगे बढ़ते हैं। तो मेरे दिल में डॉक्टर्स के रिस्पेक्ट बढ़ गई बहुत ज़्यादा एक ही दिन में। A car is negotiating a curved road of radius R. Negotiating मतलब ठीक है, टर्न ले रहा है, इंग्लिश है बड़ी बड़ी।
फिर से वही आ गया, फिर से वही आ गया, सॉरी यार, म्यू आर जी। देखो बार बार नीट में बार बार आता है ये, ठीक है, शक्ल चेंज हो जाती है बस। अच्छा ग्रामोफोन किसको पता है? तभी क्वेश्चन लगाने चाहिए कि हम सर्कुलर मोशन पढ़ के आए थे, पेपर में जाए ग्रामोफोन, ग्रामोफोन क्या होता है? अरे फोन तो पता है, तुम देखा ना एक बहुत बड़ी डिस्क होती है, डिस्क डिस्क देखिए डिस्क, अरे सीडी कैसेट है, एक ब्लैक कलर की होती है, उस पर एक पिन लगती है ऐसे ऐसे ऐसे, है ना, वो घूम रही होती है। तो ग्रामोफोन घूम रहा है बीच से, किससे घूम रहा है? ओमेगा से घूम रहा है, ठीक है, घूम रहा है गोल गोल, डिस्क घूम रही है, ब्लैक कलर डिस्क होती है। एक सिक्का रखा है आर दूरी पे, एक सिक्का, सिक्का है यार ये तुम लोग मजाक, ठीक है, सिक्का है आर दूरी पे रखा है, कितनी दूरी पे रखा है? आर दूरी पे। अब वो कह रहा है अगर म्यू दिया है कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन स्टैटिक का, the coin will revolve with the record if. अब कह रहा है कि अब देखो प्लेट घूम रही गोल गोल, तो प्लेट घूम रही है, रोटेट हो रही है, तो साथ में सिक्का भी घूम रहा है उसके, रखा हुआ है उस पर, स्लिप नहीं कर रहा, रखा हुआ है, साथ में घूम रहा है, डिस्क घूम रही है, सिक्का भी घूम रहा है, बना के दिखा दे लो। हम्म, चाबी, ठीक है, लो गिर गई। भावना को समझो, डिस्क घूम रही है, डिस्क घूम रही है, सिक्का भी साथ में घूम रहा है, सिक्का उस पर रखा हुआ है, स्लिप नहीं कर रहा, ठीक है, स्लिप नहीं कर रहा। तो ये बताओ अगर घूम रहा है गोल गोल वो, तो कौन घुमाएगा उसको? क्या चाहिए उसको? सेंट्रिपिटल फोर्स। कौन देगा? फ्रिक्शन। कौन सा फ्रिक्शन? Static friction. तो स्टैटिक फ्रिक्शन प्रोवाइड कर रहा है एम। हमको ओमेगा पता है, जो भैया डिस्क के ऊपर रखा है वो, जो डिस्क की ओमेगा है वही सिक्के की ओमेगा है, है ना। तो ओमेगा वाला लगा दो, M R omega square, M R omega square. क्या सिक्का ऊपर नीचे हो रहा है बताओ? क्या सिक्का ऊपर नीचे हो रहा है? नहीं। तो नॉर्मल कितना हो जाएगा? एम जी। कितना हो जाएगा? एम जी। ठीक है, अगर हम मैक्सिमम ओमेगा की बात करें, मैक्सिमम ओमेगा, ये भी क्या हो जाएगा? मैक्सिमम। कौन सा होता है? लिमिटिंग।
वही कार वाला हो गया देखो, लिमिटिंग क्या होगा? म्यू एन, एन कितना है? एम जी, तो एम एम कट गया, तो ओमेगा मैक्स कितना आ गया? आर पूछा है, चलो ठीक है, ओमेगा <clears throat> एक मिनट रुक जाओ, उसने क्या पूछा है? अच्छा रेडियस का पूछा है, रेडियस का पूछा है। अब देखो ऐसा है, ओमेगा फिक्स है, सॉरी गाइस, ओमेगा जो है, ओमेगा जो है वो इसकी फिक्स है, किसकी? ग्रामोफोन की ओमेगा फिक्स है, वो चेंज नहीं हो रही। लेकिन सिक्का हम कहाँ रख रहे हैं वो हम पे डिपेंड कर रहा है। सिक्का हम यहाँ भी रख सकते हैं, यहाँ भी रख सकते हैं। तो रेडियस चेंज हो रही है सिक्के की। तो अगर रेडियस मैक्सिमम होगी, रेडियस क्या होगी? मैक्सिमम, तो फोर्स भी क्या चाहिए? मैक्सिमम, क्योंकि सामने है रेडियस, ओमेगा तो फिक्स है, तो रेडियस मैक्सिमम रख दी हमने, रेडियस मैक्सिमम, तो मैक्सिमम रेडियस कितनी आ जाएगी सिक्के की? म्यू एम एम कट गया, जी अपॉन ओमेगा स्क्वायर। ये मैक्सिमम रेडियस है, इससे दूर रख दोगे तो फ्रिक्शन कम पड़ जाएगा, सिक्का स्लिप हो जाएगा। ये बात क्लियर है? अब, अब अगर रेडियस मैक्सिमम है ये, मतलब रेडियस हमेशा इससे कम होनी चाहिए। तुम कह रहे हो will revolve with the record, मतलब साथ में रिवॉल्व करे, स्लिप ना हो, स्लिप ना हो। तो मैक्सिमम रेडियस ये है, इसका मतलब रेडियस जो है या तो इसके बराबर हो या इससे कम हो, तो लेस देन और इक्वल टू, लेस देन और equal to mu g upon omega square. कोई भैया ऑप्शन है प्लीज गाइस? टन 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 पम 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 पम, ठीक है। और सुनो, कल वो हमने उसको बताया कि बच्चे थोड़े मतलब ये रहते हैं कि फिजिक्स पता नहीं क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग, नीट में तो आती नहीं, नीट में आती है उसके बाद तो पढ़नी नहीं है। तो वो हंसने लगा, वो कह रहा हमने क्या हो गया? कह रहा भैया जो वेन्स में ब्लड फ्लो होता है ना, उसमें लगती है पॉइसलीज इक्वेशन ना फ्लूइड्स की, है ना, और जाने कार्डियोमीटर ने क्या क्या बता रहा था भाई, उसने इतनी हर चीज़ बता दी। क्या था, हम पीजी तैयारी कर रहे हैं, पूरी फिजिक्स आती है उसमें। I was like yes.
यस <laughs> हमें पहले लगता था यार एमबीबीएस में क्या फिजिक्स है ना? हम इतना तो पता है देखो, अब तुम वो हार्ट वाले मशीन देख लो, है ना? दिक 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 दिक, है तो ग्राफ ग्राफ है कि नहीं? तो ऐसा नहीं है, आपको भाई पूरी फिजिक्स लग रही है बॉडी में भी, है ना? लेकिन ही ही टोल्ड मी कि बहुत ज़रूरत पड़ती है। यहाँ भी हार्ट में प्रेशर होता है ना, कम ज़्यादा कम ज़्यादा। तो बहुत इंपॉर्टेंस है, अगर फंडामेंटल क्लियर नहीं है तो भैया दिक्कत है। फिजिक्स के फंडामेंटल, है ना? प्यार करो फिजिक्स से। मैथ से तो किया नहीं, फिजिक्स से करो प्यार, नहीं समस्या हो जाएगी। अब फिर से वही आ गया। ये थोड़ा गड़बड़ क्वेश्चन है भैया। गड़बड़ क्वेश्चन क्या है? पहले वैल्यू क्या कह दी है? ठीक है, एक बॉल कार है वो सर्कुलर में रोड पे घूम रही है, ठीक है, सर्कुलर रोड बना लेते हैं, है ना, सर्कुलर रोड पे घूम रही है। अब उसकी स्पीड भी बढ़ रही है, मतलब उसके पास, हेलो, उसके पास एक टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी है, उसकी स्पीड इस तरफ है। जो स्पीड को चेंज करता है वो कौन सा होता है? टेंजेंशियल, ठीक है। और जो डायरेक्शन चेंज करता है वो कौन होता है? कलर बेकार उठा लिया, आ, चलो ठीक है। जो डायरेक्शन चेंज करता है वो कौन सा होता है? सेंट्रीपिटल। तो नेट एक्सेलरेशन कहाँ हो जाएगा? कहीं बीच में हो जाएगा, यहाँ कहीं मान सकते, यहाँ। और भैया ये भी कौन प्रोवाइड करेगा? फ्रिक्शन। ये भी कौन प्रोवाइड करेगा? सब कुछ फ्रिक्शन ही प्रोवाइड करेगा। रोड पे अगर तुम एक्सेलरेट हो रहे हो तो एक ही फोर्स लग रहा है, हॉरिजॉन्टल फोर्स जो तुम्हें स्पीड बढ़ाएगा घटाएगा सब कुछ। कौन है वो? फ्रिक्शन। अभी रोड चिकना कर दो कुछ नहीं होगा, ना स्पीड बढ़ेगी ना घटेगी ना डायरेक्शन चेंज होगी, कुछ नहीं होगा, सब कुछ फ्रिक्शन है। तो भैया फ्रिक्शन इस बार क्या प्रोवाइड करेगा? स्टैटिक फ्रिक्शन प्रोवाइड करेगा, मास इनटू नेट एक्सेलरेशन। ये बात क्लियर होती है? ठीक है। अब वो कह रहा है मैक्सिमम स्पीड बताओ, एट what speed, कहाँ पे स्लिपिंग हो जाएगी, कहाँ पे स्लिपिंग स्टार्ट हो जाएगी, मतलब स्लिपिंग होना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब कौन सा फ्रिक्शन लग रहा होगा? लिमिटिंग, जहाँ स्लिपिंग स्टार्ट होती है। तो limiting friction is equal to M into A net का ए नेट का मैक्सिमम लिमिटिंग कितना होता है? अभी देखा कार ऊपर नहीं जा नहीं रही है, mu M G. A net का मैक्सिमम, एम से एम गया भैया, नेट एक्सेलरेशन कितना आ गया मैक्सिमम? म्यू जी, म्यू कितना है? हाफ, जी कितना है? टेन, कितना आ गया? Five metre per second square. ठीक है, नेट एक्सेलरेशन कितना आ गया मैक्सिमम? फाइव, जहां स्लिपिंग होगी। अब हमको पता है कि नेट एक्सेलरेशन कितना है, स्क्वायर सेंट्रीपिटल का स्क्वायर प्लस टेंजेंशियल का स्क्वायर। नेट अब ये तो फिक्स है, ये कितना है? तीन, तीन से स्पीड बढ़ रही है, ये तीन है, ये तीन है। ये डिपेंड करता है स्पीड पे, वी स्क्वायर बाय are. ये किस पे डिपेंड करता है? स्पीड पे, वी स्क्वायर बाय are. जब स्पीड मैक्सिमम होगी तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन में क्या हुआ? मैक्सिमम। तो हमारा जब ये मैक्सिमम हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा? मैक्सिमम। तो यहां से हम रख सकते हैं ये मैक्सिमम कितना है? फाइव, फाइव का स्क्वायर, वाइट में रख दो, फाइव का स्क्वायर, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन मैक्सिमम मान लेते हैं कुछ एसी मैक्स का स्क्वायर, टेंजेंशियल भैया कितना है? थ्री का स्क्वायर, तो मैं दिख रहा होगा फाइव थ्री, ये क्या आ जाएगा? फोर, कितना आ गया? Four. V square by R maximum is equal to four, maximum speed का whole square is equal to four into R कितना है भैया? फोर इंटू आर, आर कितना है? सिक्सटीन। वी मैक्स का होल स्क्वायर कितना आ गया? Sixty four. मैक्सिमम स्पीड कितनी आ गई? रूट कर दो भैया, एट एट जा sixty four, eight metre per second. अब तुम्हें पता है ये क्वेश्चन हमने बनाया था, ये क्वेश्चन हमने बनाया था, हमको कहीं याद आ रहा था, कभी आया था नहीं बहुत पहले, ठीक है, पाँच छः साल पहले हमको मिल नहीं रहा था, तो हमने खुद लिख दिया, ठीक है। इस टाइप का ही आया था, इस टाइप का ही आया था ना, बिल्कुल सेम ऐसे ही, थोड़ा आगे पीछे नंबर चेंज होंगे। तो हमने ये वैल्यू हमें लगा बनाने में लगे हमको मुश्किल तीस सेकंड, तीस सेकंड क्वेश्चन बनाने में लगे हमको, तीस सेकंड में नहीं लगे थे, उम, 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 हो गया।
अब तुम ये सोचो, मैं लगता कहीं से हम होशियार हैं, नहीं लगता, है भी नहीं, सही बता रहे हैं तो। I was literally dumb student my whole life. वो तो ये जो काम ज़्यादा कर लो, अच्छे से कर लो, तो वो होशियार बोलते हैं बाद में, है ना। होशियार नहीं, मेहनत की है। तो ये तीस सेकंड में कैसे बनाया, तो सॉल्व कैसे करेंगे तीस सेकंड में, मतलब सोचने की तरीका बता रहे हैं हम तुम्हें, इतना लंबा नहीं करना है। हमने क्या देखा कि तीन से स्पीड बढ़ रही है, तो तीन हो गया टेंजेंशियल, ठीक है, टेंजेंशियल तीन हो गया। मैक्सिमम जो फ्रिक्शन प्रोवाइड करता है वो म्यूजी होता है। देखो फिर से वही आ गया, देखो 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 कहाँ गए, कहाँ गए, देखो देखो देखो, मैक्सिमम जो प्रोवाइड करता है, याद करो ये यहाँ पे हमने लिखा है सेंट्रिपिटल, ठीक है, लेकिन जो फ्रिक्शन प्रोवाइड करता है उस दिन भी स्ट्रेट लाइन में भी था, क्या था, म्यूजी, मैक्सिमम म्यूजी प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो हमने क्या किया मन में, अरे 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 हमने म्यूजी की वैल्यू निकाल ली मन में, म्यू हाफ है, जी टेन है तो पाँच, तो मैक्सिमम फ्रिक्शन प्रोवाइड कर रहा है पाँच, यहाँ चला गया तीन, तो बचा कितना पाइथागोरस से चार, तो मैक्सिमम जो ये होगा वो कितना होगा चार। तो हमने मन में निकाल लिया ये थ्री फोर फाइव से, और उसको रख दिया मैक्सिमम स्पीड का होल स्क्वायर बाई are, तो मैक्सिमम स्पीड आठ मीटर पर सेकंड डायरेक्ट आ गई, ठीक है। ऐसे मन में करने का तरीका बता रहा हूँ, टाइम बचाने का। तो अब इस स्पीड से ज़्यादा होगा तो स्लिप हो जाएगा और यहाँ पर स्लिपिंग स्टार्ट हो जाएगी। क्लियर है? इतना दिमाग नहीं लगाना है। सीधे दिख गया, म्यूजी होता है मैक्सिमम एक्सेलरेशन, तो फ्रिक्शन प्रोवाइड करता है। यहाँ चाहिए तीन, म्यूजी है पाँच, ये कितना हो जाएगा चार, पाइथागोरस थ्योरम। ये मैक्सिमम चार है, ये मैक्सिमम कितना है चार, रख दिए चार, लो we square by are खत्म, ठीक है। चलो डो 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 डो। आगे बढ़ते हैं भैया। ओ my God, तुम गौर करो ये क्या कर रहा है, देखो ये बंदा दीवार पे गाड़ी चला रहा है, बाइक। तुम कभी गए हो लिटरली? मतलब मुझे याद है हम लोग क्या लगते थे, बोल क्या बोलते थे मेला, तो हम ऐसे ऐसे खड़े थे एक बार, हाथ यहाँ पे हाथ लटका के ऐसे, ठीक है, वाह यार वाह, नीचे से घूम रहा था, एकदम से मेरी उंगली के बगल से बाइक निकल गई। <laughs> मतलब भाई जो उस दिन डर लगा है हमको, हम दूर हो गए एकदम से, और इतनी ऊपर आ गया था वो, हमें लग रहा था और ऊपर ना आ जाए, यही से देखो यहाँ तक ना आ जाए, मतलब यहाँ तक तो आ ही गए, यहाँ तक ना आ जाए, ठीक है। तो हम बहुत डर गए थे।
तो बहुत रिस्की काम है ये। अब सोचो इतनी बेचारा एक तो बाइक चला रहा है दीवार पे। जादू है ये। फिजिक्स, जादू नहीं, फिजिक्स। उसके बाद एक हाथ छोड़ के दस का नोट ले रहा है वो। इसे कहते हैं बेटा गरीबी, ठीक है? इसे कहते हैं मजबूरी। कभी भी लाइफ में ये सिचुएशन मत आने देना, ठीक है? शुरू में हम भी पाँच पाँच रुपए के लिए लड़ाई करते थे घर में, चोरी भी की है दो बार, <laughs> ठीक है? दो बार नहीं, बहुत बार पाँच रुपए चोरी करते थे अच्छे लगते थे मोटे मोटे सिक्के ना। तो ठीक है, बहुत ठीक है, हमने बहुत बड़े दिन देखे हैं लेकिन हमको पता है हम कर सकते हैं हाँ कॉन्फिडेंस आ गया, फिजिक्स पता है ना पूरी क्या हो रही है। भैया इस पे क्वेश्चन आते हैं ना? दीवार पे कैसे दौड़ रहे हैं? और तुमने गौर करना, जब ये स्पीड कम करते हैं नीचे आ जाते हैं, स्पीड बढ़ाते हैं तो ऊपर जाते हैं, स्पीड कम करते हैं नीचे आ जाते हैं। बात बताओ, क्या खड़े खड़े चिपक जाएगा ये? क्या है ये? मौत का कुआँ, मौत का कुआँ। क्या ये भाई साहब कार <laughs> कार ठीक है, क्या ये लोग बताओ अगर रोक दे गाड़ी क्या चिपक जाएँगे यहाँ पे? नहीं ना, तो मूव कर रहे हैं इसलिए दीवार पे है, नीचे आ जाएँगे वरना। तो ये काम कैसे करते, कैसे? गोंद लगी है, गोंद फेविक्विक नहीं ना। आओ एक काम करते हैं, हम एज्यूम करते हैं वर्टिकल एकदम, वह टेढ़ा होता है थोड़ा, उसमें इजी पड़ता है, हम मान रहे हैं वर्टिकल है, बड़े आदमी है, एकदम वर्टिकल मान चलते हैं। कुआँ कैसा है? वर्टिकल। लो वर्टिकल चचा वर्टिकल, ठीक है। अब ये बताओ, अगर ये we speed से गोल गोल घूम रहा है, इससे we speed से ऐसे ऐसे ऐसे, तो सेंटर रेडियस कितनी है? आर, या कैपिटल आर लिख लेते हैं, कैपिटल आर। कितने फोर्स लग रहे हैं? वॉल पुश करती है, देखो तुम वॉल पे कुछ ना कुछ फोर्स लगा ही रहे होगे, चला रहे हो गाड़ी उस पर, है ना, कुछ ना कुछ फोर्स तो वॉल पे लग रहा होगा, तो वॉल तुम पे लगा रही होगी, नॉर्मल फोर्स। भगवान का दिया एमजी हमेशा लगता है कहाँ? नीचे। जा रहे हो नीचे? नहीं जा रहे हो। कौन रोके हुए, कौन बचा रहा तुमको? ऑफ कोर्स कौन बचा रहा है? फ्रिक्शन।
कौन बचा रहा है? फ्रिक्शन। स्लिपिंग नहीं हो रही है, कौन सा फ्रिक्शन? स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है। अब सेंटर की तरफ कौन सा फोर्स लग रहा है हमें ये बताओ। टुवर्ड द सेंटर, तुम भी गोल गोल घूम रहे हो भैया, गोल गोल घूम रहे हो। टुवर्ड द सेंटर कौन सा फोर्स लग रहा है हमें ये बताओ। नॉर्मल। तो नॉर्मल फोर्स क्या प्रोवाइड कर रहा है? नॉर्मल फोर्स क्या प्रोवाइड कर रहा है? M V square upon R. ये बात क्लियर है? और अगर नीचे नहीं जा रहे हो तो जितना फोर्स ऊपर उतना फोर्स नीचे, तो स्टैटिक फ्रिक्शन किसके बराबर है? एम जी के। ये बन गई दो इक्वेशन। अब हमको पता है तेज चलाएगा तो चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। स्पीड कम कर दोगे या जीरो कर दोगे, कम कर दोगे या जीरो कर दोगे, कहाँ जाएगा? नीचे। सीधी बात है, स्पीड है तो नॉर्मल फोर्स है, नॉर्मल फोर्स मतलब कॉन्टैक्ट फोर्स, कॉन्टैक्ट है। स्पीड जीरो कर दो कॉन्टैक्ट जीरो हो जाएगा, जब कॉन्टैक्ट ही नहीं होगा तो काय का फ्रिक्शन, गिर गए नीचे। ये बात क्लियर है? तो एक सर्टेन स्पीड के बाद नीचे आने लगती गाड़ी। तो पूछता है मिनिमम कितनी स्पीड होनी चाहिए, मिनिमम कितनी स्पीड होनी चाहिए for minimum speed, for minimum speed friction कौन सा लग रहा हो? लिमिटिंग फ्रिक्शन, ठीक है, कौन सा लग रहा हो? लिमिटिंग। तो लिमिटिंग फ्रिक्शन किसके बराबर होगा? एम जी के। हमको पता है कितना होता है limiting, mu N M G के। और एन है लग रहा है सेंटर की तरफ, वही क्या प्रोवाइड कर रहा है? M V square by R toward the centre. N कितना है? M V square by R. कट्टा करो भैया, वी स्क्वायर कितना आ गया? बड़ा आर जी बाय म्यू, या वी स्क्वायर बाय are आ गया, वी स्क्वायर बाय आर आ गया जी बाय म्यू। याद करिए, याद करिए, बॉल वाले में कितना आया था acceleration? G by mu. Minimum minimum acceleration कितना होना चाहिए? जी बाय म्यू, याद आया? मिनिमम एक्सेलरेशन। तो हम यहाँ मिनिमम स्पीड की बात कर रहे हैं, तो ये क्या लिखा हुआ है? Centripetal acceleration minimum.
मिनिमम सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन कितना आ गया? जी बाय म्यू। तो वही चीज है, सेम वही वॉल वाला आ गया, G by mu minimum acceleration, ठीक है। यहाँ भी वॉल वाला है मामला, तो मिनिमम कितना आ गया? जी बाय म्यू। अब रख दो अच्छे से, तो वी मिनिमम कितनी आ जाएगी? R G by mu, V minimum आ गई R G by mu root में। ये बात क्लियर है? <clears throat> कई बार क्या होता है, लेट से, लेट से कई बार स्पीड फिक्स है, स्पीड क्या है? फिक्स। रेडियस हम चेंज कर सकते हैं, रेडियस हम चेंज कर सकते हैं। तो, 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 तो अगर हम रेडियस चेंज कर सकते हैं, रेडियस बढ़ा दोगे नॉर्मल कम हो जाएगा, ठीक है, रहने दो, दिमाग नहीं लगा जाता, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। चलो आगे बढ़े। अब अगर स्पीड इससे कम है, स्पीड अगर v is, uh, less than R G by mu, ये मिनिमम स्पीड है, तो क्या कर जाएगा? स्लिप कर जाएगा। आ गए भैया नीचे, भगवान की कृपा हो गई, आ गए नीचे, धरती ने बुला लिया, ठीक है, रिस्की है, इसलिए तेज चलाते हैं, स्पीड ज़्यादा रखते हैं। स्पीड इसके बराबर है, जस्ट स्लिप है ना, स्लिपिंग होने ही वाली है, बस कगार पे हो, आखिरी कगार पे, बहुत गड़बड़ है मामला, डेंजरस है। स्पीड इससे ज़्यादा है, अच्छा स्लिप करेगा तो कौन सा फ्रिक्शन लगेगा? स्लिप करेगा तो कौन सा फ्रिक्शन लगेगा? काइनेटिक। जस्ट स्लिप कर रहा है तो, जस्ट स्लिप कर रहा है तो कौन सा लग रहा है? लिमिटिंग। और अगर स्पीड इससे ज़्यादा है तो कोई दिक्कत नहीं है, नो स्लिपिंग, सुकून से दौड़ रहा है, स्लिपिंग नहीं हो रही है, सुकून से चक्कर लगा रहा है, तो कौन सा फ्रिक्शन है? स्टैटिक। और स्टैटिक फ्रिक्शन किसके बराबर होगा? एम जी के, ठीक है। स्टैटिक फ्रिक्शन किसके बराबर होगा? एम जी के। कभी भूल जाए फॉर्मूले, ये याद होना चाहिए कि भैया मिनिमम सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन वॉल वाले में क्या था? A mu by G by mu, V square by R G by mu.
मिनिमम स्पीड आ गई। सही निकाली निकाली है। आर जी बाई म्यू ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। A man is riding a bike on wheel of death of radius 10 metre दी है। चल चमक रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। स्पीड 12 मीटर पर सेकंड है और वज़न भाई साहब और बाइक का 200 किलो है, मिला के। पूरे दोनों का मिला के 200 किलो है। म्यू एस दिया है पॉइंट एट। कह रहा है नॉर्मल रिएक्शन बताओ। नॉर्मल रिएक्शन कितना होगा दीवार में और बाइक में? यार नॉर्मल फोर्स लग रहा है सेंटर की तरफ़। वही क्या प्रोवाइड कर रहा है? सेंट्रीपिटल फोर्स। तो कितना हो जाएगा नॉर्मल? नॉर्मल फोर्स ही प्रोवाइड कर रहा है सेंट्रीपिटल फोर्स। कितना हो जाएगा? मास कितना है? 200 सबका मिला के। स्पीड कितनी है? 12 का स्क्वायर। रेडियस कितना है? 10। कट्टा पिट्टी करो, एन वन लिख लेते। ट्वेंटी वन फोर्टी फोर। अरे यार टू एट्टी एट, तो ये two eight eight zero newton. यहाँ तक कोई तकलीफ नहीं, सिंपल सिंपल है। अब दिमाग लगाना है, क्या बाइक स्लिप करेगी? अगर स्पीड ज़रूरत से ज़्यादा है तो स्लिप नहीं करेगी, ज़रूरत से कम है तो स्लिप कर जाएगी। उल्टा है, हॉरिजॉन्टल में था स्पीड ज़्यादा स्लिप करता है, यहाँ पे स्पीड कम पे स्लिप करता है। तो वहाँ म्यू जी था, यहाँ जी बाय म्यू है। ऐसे भी याद कर सकते हो, है ना। तो भाई स्पीड चेक कर लो, मिनिमम कितनी होनी चाहिए? आर जी बाय म्यू। इसलिए वो लोग बहुत तेज चलाते हैं ताकि वो ना गिरे। R G by mu, R कितना है, रेडियस कितनी है भाई? दस। जी कितनी है? दस। म्यू कितना है? पॉइंट एट। अरे स्पीड दी थोड़ी है, अच्छा ठीक है। आर जी बाय म्यू करो सॉल्व इसको। हंड्रेड, ये तो गंदा सा आ रहा है। R G by mu, R है दस, जी भी है दस, म्यू है पॉइंट एट, कोई दिक्कत नहीं है। हंड्रेड फोर बाय फाइव, ठीक है। Hundred by four twenty five, twenty five into five one twenty five, five root five आ गई।
या इतना याद कर लो, रूट वन ट्वेंटी फाइव कितनी? Root one twenty five metre per second. Solve कर दिया हमने, कुछ नहीं किया, बस सॉल्व किया। फोर बाई फाइव, फोर कट गया, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव, फाइव ऊपर आया, वन ट्वेंटी फाइव। अगर स्पीड इससे ज़्यादा होगी तो स्लिप नहीं करेगा। स्पीड कितनी है? ट्वेल्व। स्पीड कितनी है? Twelve. What is twelve? Under root one forty four. भाई ट्वेल्व किसका रूट होता है? तो ऐसे लिख सकते हैं। तो अपन की स्पीड जरूरत की स्पीड से ज्यादा है तो स्लिप नहीं करेगा। No sir, no no, because our speed is greater than the required speed. Clear है? तेज स्पीड पे स्लिप नहीं करता है। अब अगर स्लिप नहीं कर रहा है तो कौन सा फ्रिक्शन लग रहा है? लिमिटिंग नहीं। वो जब स्लिप करने वाला होता है इस स्पीड पे, इससे ज्यादा स्पीड पे कौन सा लगता है? स्टैटिक। स्टैटिक फ्रिक्शन किसके बराबर होगा? एम जी के। फ्रिक्शन पूछा है किस कितना? एम कितना है? टू हंड्रेड। जी कितना है? टेन। टू थाउजेंड न्यूटन। ये बात समझ में आई? टू थाउजेंड न्यूटन। हवा में तो नहीं हो रहा, देख लो भाई। स्पीड उससे ज़्यादा है तो स्लिप नहीं कर रहा है, तो स्टैटिक फ्रिक्शन एम जी के बराबर। लो इतनी सारे केस है भाई। कर्व्ड रोड आ गया, लो पहाड़ियाँ आ गई, बहुत थिक रोड हो गया। हमारी ड्राइंग अच्छी है बहुत, ऐसा हमको लगता है। भ्रम है भाई, क्या कर सकते। इग्नोरेंस इज अ ब्लिस। इधर आओ तुम, जगह दो मैं। अब ठीक है। एक गाड़ी है वो चल रही है रोड पे, तुमने सुना होगा ये, इग्नोरेंस इज ए ब्लिस। इसका मतलब क्या होता है? इग्नोरेंस मतलब अंधकार, अंधकार इसका मतलब क्या है? कृपा। अबे इतने भारी भारी वर्ड। <laughs> अंधकार भी कृपा है। अंधेरा मतलब, मतलब दुनिया में कुछ इतनी बुरी बुरी चीजें हो रही हैं, अगर तुम्हें वो नहीं दिख रही हैं तो ये भी कृपा है तुम्हारे ऊपर। जिसको सब दिखता है ना, अच्छा ये हो रहा है, अच्छा वो हो रहा है, हे भगवान दुनिया तो बहुत बेकार है।
वो सुकून से जी नहीं पाता, ठीक है? कम जाना वो बढ़िया है, समझ रहे हो? इसलिए हम ज़्यादा न्यूज़ नहीं देखते, थोड़ी बहुत न्यूज़ देखते हैं, ज़्यादा नहीं। वॉर चल रहा है वहाँ, ये हो गया, वो हो गया, फ़ोटो देखी, चक्कर आ गया, रात में नींद नहीं आई, चार दिन हुआ मेरे साथ यही। अगर आप कुछ नहीं कर सकते if there nothing you can do about it if कर सकते हैं अलग बात है। If you can not do anything about it don't don't think about it ठीक है? सुकून से जाओ, सुकून से सो, अपना काम करो। तो वॉर वॉर चल रहा है बहुत जगह, बहुत टेंशन हो रही थी हमें कुछ दिन से। फिर हमने कहा हटाओ, कुछ कर सकते नहीं, सोचो नहीं। हाँ अब ऊबड़ ऊबड़ खाबड़ रोड है भैया। पहले ऊपर जा रही है, नीचे आ रही है। तो पूछता है भैया यहाँ पे नॉर्मल सर फोर्स कितना होगा, यहाँ पे कितना होगा? अब तुम लोग कभी उसमें घूमे हो झूले में? ऊपर से जाओ तो हल्का हल्का फील होता है, जब नीचे से आता है तो बहुत भारी भारी फील होता है। आह तो <laughs> तो ऊपर से हल्का हल्का फील होता है, नॉर्मल फोर्स कम होता है, नीचे ज़्यादा फील होता है तो नॉर्मल फोर्स ज़्यादा होता है, है ना? गए हो झूले में गोल गोल वाले, क्या बोलते हो उसको? स्काई स्काई गोले वाला झूला बोलते हैं हमारे तो, ठीक है। तो कह रहा है गाड़ी है ऐसे जा रही है, दोनों पॉइंट पे नॉर्मल फोर्स बताओ। रेडियस are मान सकते हैं इस, इस सरफेस का, मतलब सर्कुलर सरफेस है, ठीक है। एक पॉइंट लेते हैं ए, एक पॉइंट लेते हैं बी, सर्कुलर है। यहाँ सर्कुलर सेंटर ऊपर है, इसलिए हम बना के आते हैं फिर। अब अगर तुम्हें मान लो we speed से मूव कर रही है गाड़ी, कितनी स्पीड से मूव कर रही है? We speed से मूव कर रही है, ठीक है। और तुमसे कोई पूछे भैया नॉर्मल फोर्स बताओ, तो यहाँ पे नॉर्मल फोर्स कितना होगा? पहला पॉइंट पकड़ लेते हैं, colour yellow red green green. यहाँ नॉर्मल फोर्स लग रहा है ऊपर, एम जी लग रहा है नीचे, एन वन लिख लेते हैं, एन वन एम जी के बराबर।
ना ऊपर जा रहा ना नीचे। यहाँ पे सर्कुलर ट्रैक है तो हमेशा सेंटर की तरफ नेट फोर्स कितना होगा? M V square by R. Net force toward the centre M V square by R. अब अगर देखें यहाँ एम जी लग रहा है नीचे, नॉर्मल लग रहा है ऊपर, तो सेंटर की तरफ कितना फोर्स है? एम जी माइनस एन। क्या बनेगी equation? M G minus N two ले लेते हैं, N two, N two is equal to M V square by R. तो एन टू कितना आ गया? एन टू आ गया M G minus M V square by R. ठीक है, देखो एम जी से कम आया, कभी ऊपर जाओ तो हल्का हल्का फील होता है कि हमारी बॉडी क्या फील करती है? नॉर्मल फोर्स, प्रेसिंग फोर्स। यहाँ पे फिर से नॉर्मल कहाँ लग रहा है? ऊपर। एम जी कहाँ लग रहा है? नीचे। और सेंटर कहाँ है? ऊपर। सेंटर कहाँ है? ऊपर। तो नेट फोर्स ऊपर होगा, सेंटर की तरफ कितना? M V square by R. तो ऊपर को नेट फोर्स है तो ये बड़ा है ये छोटा है, तो दिस माइनस दिस. एन कितना हो गया? एन थ्री लिख लो, M G plus M V square by R. तो भैया याद कर सकते हो इसको आप, यहाँ पे minus M V square by R, यहाँ पे, यहाँ माइनस, यहाँ पे प्लस। तो यहाँ भारी भारी फील होता है, है ना। झूले में कभी तुम देखना, ऑब्जर्व करना, ऊपर जाओ गुदगुदी होगी, जब ऊपर से आ रहे होगे ऐसे ऐसे गुदगुदी होगी, नीचे जाओगे तो हे भगवान। तो यहाँ नॉर्मल बराबर एम जी के, यहाँ एम जी से कम, यहाँ एम जी से ज़्यादा, जुई दबे दबे चलती। यहाँ तभी गाड़ी उड़ जाती है, नॉर्मल कम हो रहा है कांटेक्ट छूट सकता है, नॉर्मल कम हो रहा है मतलब कांटेक्ट छूट सकता है। यहाँ एकदम चिपक के जाती है कि नॉर्मल बहुत ज़्यादा है, कांटेक्ट है। चलो पहले इस पे आते हैं। हाँ, कह रहा है कि भैया we speed से आ रही थी, आर रेडियस कर्वेचर है, ठीक है, पहाड़ है। कहता है कम से कम कितनी स्पीड से आए कि ये उड़ जाए यहाँ से। ये क्या लिखा हुआ है? <laughs> तो आए एकदम ये ओए, है ना, तो उड़ जाती है। तुम देखा करो मूवीज में कितनी स्पीड चाहिए यहाँ पे। भैया एक बात बताओ, अगर उड़ गई यहाँ से कांटेक्ट छूट गया ना, कांटेक्ट छूट गया, कांटेक्ट छूट गया तो नॉर्मल फोर्स कितना हो जाएगा? ज़ीरो। तो ये कौन सा पॉइंट है? टू वाला। टू वाले पे क्या था? M G minus M V square by R. अगर if just leaves, just leaves contact, तो स्पीड कितनी हो जाएगी? तो ए, तो नॉर्मल कितना हो जाएगा? ज़ीरो। छोड़ दिया ना contact, normal force zero, contact force zero. M G minus M V square by R zero, तो वी कितना आ गया? Root R G. अब इससे और तेज होगा तो, तो उड़ना ही है, पक्की बात है। कम पे तो आराम से आ जाएगा, लेकिन इससे तेज होगी तो उड़ जाएगा। तो स्पीड जस्ट लीव करने के लिए इतनी स्पीड चाहिए, और ज़्यादा हो तो अच्छी बात। तो speed should be greater than और equal to root R G. ये बात क्लियर है? कॉन्टैक्ट छूट गया, नॉर्मल जीरो। कहीं भी क्वेश्चन आए, यार कुछ खाने को नहीं है, भूख लग रही है, भगवान। यहाँ थोड़ा दिमाग लगाना है गाइस, यहाँ दिमाग क्या लगाना है? कार ऊपर जा रही है, अभी ना हाईएस्ट पॉइंट पे है, ना हाईएस्ट पॉइंट पे, ना लोएस्ट पॉइंट पे है, ऊपर जा रही है। क्या दिया है? कांस्टेंट स्पीड से जा रही है। तो नॉर्मल फोर्स जो होगा, नॉर्मल रिएक्शन जो होगा, वो घट रहा है कि बढ़ रहा है कि क्या हो रहा है? चलो स्टार्ट करते हैं। सर्कुलर आर्क है, फिगर बना लो अच्छे से, ठीक है। अरे ठीक है, क्या रखा? परफेक्शन, परफेक्शन नहीं होना चाहिए, ब्लैक एंड वाइट नहीं, ग्रे भी चलेगा। परफेक्शन की चेस के चक्कर में बच्चे करते हैं, in chase of perfection you people lose excellence, है ना। वो सोचते हैं फिजिक्स परफेक्ट तो कभी हम हो नहीं पाएँगे, क्यों पढ़ें? <laughs> हाँ और क्या, फिजिक्स खोली, मुझे नहीं आ रहा, ये यही तीन क्वेश्चन तो हो गए, चौथा नहीं हो रहा। अरे यार देखो, हम तो ऐसे हैं, पढ़ते हैं तो अच्छे से पढ़ते हैं, नहीं पढ़ते ब्लैक या वाइट। जब अच्छे से नहीं पढ़ सकते तो क्यों पढ़े? ये मिस्टेक है भैया। पैंतालीस नहीं लाओ, पैंतीस तो ले आओ फिजिक्स में, थर्टी फाइव तो करके आओ, फोर्टी फाइव कोई नहीं कह रहा तुमसे करने के लिए, बाकी सब में कर लो फोर्टी फाइव, हो गया सिलेक्शन, ठीक है।
अब भाई ऐसा है, देखो यहाँ इज्जत से एफबीडी बनाना पड़ेगा, फ्री बॉडी डायग्राम। कितने फोर्स लग रहे हैं? एमजी लग रहा है नीचे, नॉर्मल फोर्स लग रहा है यहाँ, यहाँ लग रहा है नॉर्मल फोर्स। Do you agree? Surface के परपेंडिकुलर। एंगल कुछ मानना है, इसको मान लो थीटा, इसको भी मान लो थीटा। अब हमको पता है अगर बॉडी we speed से मूव कर रही है तो नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर कितना होना चाहिए? M V square by R. Net force toward centre कितना होना चाहिए? M V square by R. तो सेंटर की तरफ कितना फोर्स है? नॉर्मल भी ऐसे में ही है, सेंटर की तरफ ही है, कोई दिक्कत नहीं भाई, उल्टा है। एम जी इस तरफ क्या हो जाएगा? Cos theta, M G cos theta, component ले लिया। यहाँ होगा एम जी साइन थीटा। तो M G sine theta incline के अलोंग होता है, हमको पता है यहाँ होता है एम जी कॉस थीटा, हमने पढ़ा है इंक्लाइन में, याद आ गया, M G sine theta, M G cos theta normal. लेकिन ये सर्कल है, तो सर्कल में net force toward the centre क्या होता है? M V square by R. क्या लिखोगे? M G cos theta minus N. Net force toward the centre कितना होता है? M V square by R, M G cos theta minus N. N कितना हो जाएगा? M G cos theta minus M V square by R. इसको फिर से लिख लो एक बार, यहाँ लिख लेते हैं, एन हो जाएगा M G cos theta minus M V square by R. अब ये बताओ ऊपर आ रहा है, ऊपर आ रहा है तो एंगल कम हो रहा है ना, ऊपर आ रहा है तो थीटा क्या हो रहा है? थीटा क्या हो रहा है? डिक्रीज। अब तो एम जी कांस्टेंट है, mass constant, radius constant, speed भी कांस्टेंट, ये भी पूरा क्या है? कांस्टेंट। तो चेंज कौन हो रहा है? Cos theta. Change कौन हो रहा है? Cos theta. Cos theta change हो रहा है इसलिए नॉर्मल भी चेंज होगा। अब ये बताओ थीटा डिक्रीज हो रहा है, कॉस की वैल्यू क्या होती है? कुछ याद आया? One root three by two, one by root two, one by two, zero. Theta decrease हो रहा है तो कॉस की वैल्यू इंक्रीज होती है भाई।
और प्लस में है ये तो नॉर्मल फोर्स भी क्या हो रहा है? Increase. Cos theta theta decrease हो रहा है, उल्टे आ जाओ, वैल्यू बढ़ रही है कॉस थीटा की, ये ये वैल्यू बढ़ेगी तो ये पूरी वैल्यू बढ़ेगी तो ये पूरी वैल्यू भी बढ़ेगी, प्लस में है ना। अगर वो बढ़ता तो ये कम होता नॉर्मल, लेकिन वो माइनस में है इसलिए, लेकिन वो उसको फर्क नहीं पड़ रहा, ये बढ़ रहा है तो ये भी बढ़ेगा, तो आंसर क्या है? इंक्रीजिंग। ठीक है, ये क्वेश्चन बनाना सीखो। नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर कितना हो जाएगा? M G cos theta minus N equal to M V square by R. Okay, option क्या थे? Increasing, decreasing, not enough information sir, how dare you ask me such a filthy question. <laughs> ये बताएँगे हम, हमारे पास टाइम नहीं है इतना फालतू, है ना। ये आता है नीट में भैया, कभी करवा रहे हैं। टाइम कितना हो गया? ओ my God, बढ़ो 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 बढ़ो, कितना रह गया? ओह चलो, अब फालतू की बात नहीं। ये कोई वर्टिकल है, धागे से घुमा रहे हैं, वही हमारा चार्जर, ठीक है, ऐसे टूट जाएगा यार, ये महँगा चार्जर है। ऐसे ऐसे ऊपर जाता है, कोई चीज़ ऊपर जाती है तो स्पीड कम होती है उसकी, है ना, ऊपर जा रही होती है तो नीचे आता है तो बढ़ती है। ऊपर जा रहा है, लेट से स्पीड चेंज हो रही है अलग, हमको नहीं पता कितनी कितनी है, या we one है या we to है या we three या we four या वी फाइव। हमसे पूछ रहा है टेंशन बताओ, हर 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 पॉइंट पे टेंशन बताओ। Find tension, find tension in all cases. ठीक है, हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चन बनाने की, तो स्टार्ट करें भैया। यहाँ रस्सी घुमा रही है, रस्सी काट दोगे खत्म, गिर गया नीचे। तो टेंशन ही गोल गोल घुमा रही है, और टेंशन हमें देखो कहाँ सेंटर तरफ है हमेशा, यहाँ भी टी वन, यहाँ टी वन लिख लेते हैं, यहाँ टी टू लिख लेते हैं, यहाँ टी थ्री लिख लेते हैं, यहाँ टी फोर, यहाँ टी फाइव, है ना। करें स्टार्ट। एम जी कहाँ लग रहा है चाचा? यहाँ लग रहा है नीचे, यहाँ भी लग रहा है नीचे, यहाँ भी लग रहा है नीचे, यहाँ भी लग रहा है नीचे, और यहाँ भी लग रहा है। टेंशन टुवर्ड the string होती है, एम जी कहाँ होता है? नीचे हमेशा। बनाओ पहले में एक question, net force toward centre कितना हो जाएगा? T one minus M G, Is equal to M V square by R या एल जो भी है। लेंथ हमारी एल है तो रेडियस क्या हो जाएगी? एल है ना? M V square by L second पे आते हैं। एक क्वेश्चन बना ली, अब तो टी अलग कर लेना, मिल जाएगा तुमको टी है ना? अब यहाँ देखो, क्यों? ये अल्फ़ा दिया है तो ये क्या है? अल्फ़ा, है कि नहीं है? तो इधर एम जी कॉम्पोनेंट कितना हो जाएगा? एम जी कॉम्पोनेंट यहाँ कितना हो जाएगा इस यहाँ। M G cos alpha M G cos alpha तो T two minus M G cos alpha हम तो इक्वेशन बनाना सिखा रहे हैं। T two minus M G cos alpha is equal to M V square by L T two minus M G cos alpha यहाँ we one था, यहाँ we to है। थर्ड पे आओ। यहाँ सिर्फ़ टेंशन लग रही सेंटर की तरफ़। एम जी को कोई मतलब नहीं है, वो एक्स में है, वो वाई में है। सेंटर कहाँ है? एक्स में। वाई वाले को एक्स से कोई मतलब नहीं है तो कौन घुमा रहा है सिर्फ़? सिर्फ़ टेंशन। तो टी थ्री लग रही है M V three square by L ठीक है? इस पे आओ। ये बीटा है तो ये भी क्या है? बीटा, है ना? Beta beta alternate interior angle. इस बार कितना लग रहा है? सेंटर तरफ़ कितना लग रहा है एमजी का? M G cos beta M G cos beta तो M G cos beta और टी फोर दोनों लग रहे हैं सेंटर तरफ़। क्या बनेगी equation M G cos beta plus T four is equal to M V four का होल स्क्वायर बाय एल बन गई चार। M G cos beta plus T four is equal to M V four का whole square by L last पाँचवें पे आओ। एम जी भी नीचे, टेंशन भी नीचे। अब दोबारा अभी आएगा vertical circular motion work power energy में, वहाँ नहीं सिखाएँगे ये, आज सीख लिया, ठीक है। ये नहीं पूछना सर ये ऐसे कैसे लिख दिया, ऐसे लिख दिया जैसे लिखे चारों। यहाँ एम जी भी नीचे, टेंशन भी नीचे, दोनों लग रहे हैं सेंटर की तरफ, दोनों मिला के प्रोवाइड कर रहे हैं सेंट्रिपेटल फोर्स। तो T five plus M G is equal to M V five का होल स्क्वायर बाय एल। अब स्पीड कितनी कम होगी कितनी बढ़ेगी वो हम वर्क पावर में पढ़ेंगे। हमने टेंशन की, सर्कुलर मोशन की, सेंट्रिपेटल फोर्स की इक्वेशन बनाना सीख ली। कोई समस्या नहीं? बढ़े आगे।
रहने दो रहने दो। बढ़े आगे, एक चीज़ और। सर ये बताओ, स्पीड भी चेंज हो रही है क्या? स्पीड कौन चेंज कर रहा है? स्पीड कौन चेंज कर रहा है? स्पीड कम हो रही है आपने कहा, तो कौन चेंज कर रहा है? जो भैया टेंजेंशियल है, जो टेंजेंट पे लग रहा है, जैसे यहाँ पे एम जी कॉस अल्फा, यहाँ क्या लग रहा होगा? एम जी साइन अल्फा। ये क्या चेंज कर रहा होगा? स्पीड चेंज कर रहा होगा। क्या चेंज कर रहा होगा? स्पीड चेंज कर रहा होगा। ठीक है, कौन सा वाला? ये वाला जो टेंजेंट की तरफ लग रहा है। यहाँ पे कौन चेंज कर रहा है? एम जी स्पीड चेंज कर रहा है। यहाँ पे क्या लग रहा होगा? M G cos, M G sine beta. ठीक है, ये वाले स्पीड चेंज कर रहे हैं। फिर से लिख देते हैं स्पीड चेंज। यहाँ पे कोई नहीं है टेंजेंट तरफ ना, ये भी सेंटर तरफ है, ये भी सेंटर तरफ, ये उल्टा है बाहर को, वो अंदर को। चलो <clears throat> कह रहा अगर रस घुमा रहे हैं ऐसे वर्टिकली, पीछे वाले में था, तो स्पीड, स्पीड नहीं, रस्सी टूटने की कंडीशन पॉसिबिलिटी कहाँ पे है? अगर रस्सी टूटेगी तो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी जो है वो टूटने की कहाँ पे है? कहाँ टूट सकती है? कहाँ टूट सकती है रस्सी? देखो रस्सी को खींचता कौन है? टेंशन। अगर टेंशन ज़्यादा होगी तो टूट जाएगी, तो जहाँ पे टेंशन मैक्सिमम होगी वहाँ पे टूट सकती है। ठीक है, तो मैं काम करो, इन तीनों को पकड़ लो, इसको, इसको और इसको कंपेयर करते हैं। T one, T, T three और T five. T one, T three, T five. T one देखो यहाँ से कितना हो जाएगा, M V square by L plus M G. मतलब एक्सट्रीम केस तीनों है ना, ये, ये एक्सट्रीम है, बाकी तो बीच के हैं दो। टी थ्री कितना हो जाएगा, टी फाइव कितना हो जाएगा, ऐसे लिख लो। ये हो जाएगा एम वी फाइव का माइनस एम यही ठीक है। अब हमको ये बताओ, यहाँ एम जी है नहीं, यहाँ एम जी माइनस में है, यहाँ एम जी प्लस में है तो यहाँ टेंशन ज़्यादा है, प्लस सबसे ज़्यादा स्पीड कौन सी होती है? नीचे वाली। ये ऊपर आते स्पीड कम हो रही ना तो V1 बहुत ज़्यादा है V3 कम है V5 और कम है। तो यहाँ वन वाले में स्पीड भी ज़्यादा है, ये टर्म ज़्यादा है बहुत, प्लस एम जी भी है, तो ज़्यादा प्लस समथिंग तो बहुत ज़्यादा हो गया। और ये कम है, कम माइनस और मतलब कम में से भी माइनस कर दिया। ये सौ था प्लस पचास, डेढ़ सौ, या सौ था प्लस बीस, एक सौ बीस, ये था थर्टी, कम था, उसमें से बीस माइनस कर दिया, टेन, गरीब से और छीन लिया, है ना। ये बहुत कम है, ये बहुत ज़्यादा है, ये टर्म बड़ा है और प्लस एम जी भी हो गया, हाईएस्ट होती है ये। तो लोएस्ट पॉइंट पे टेंशन क्या होती है? मैक्सिमम। टेंशन मैक्सिमम है, टूटेगा भी कहाँ पे? अगर टूटेगा तो, अगर टूटेगा तो लोएस्ट पॉइंट पे टूटेगा। यार बहुत रह गया, चलो सूडो फोर्स अगली बार करवा देंगे, ज़्यादा बातें हो गई है ना, लास्ट क्लास में मिस कर रहे थे हम तुम लोगों को, इसलिए हमने जोश में आ गए। कोनिकल पेंडुलम ले, एक ये होता है पेंडुलम, अब नाम थोड़ा फैंसी नेम है, ये कोनिकल पेंडुलम ले, कुछ है, कुछ कुछ खास है नहीं है, लेकिन पढ़ना है, क्या कर सकते हैं। गोल गोल घूम रहा है, क्या नीचे जा रहा है? नहीं, नहीं जा रहा नीचे, गोल गोल घूम रहा है। एफबीडी बना लो, एमजी लग रहा है नीचे, टेंशन लग रही है, टेंशन लग रही है भैया इस तरफ, है ना, और बस।
ये तुम्हारा अगर लेंथ एल है इसकी, लेंथ कितनी है? एल। ये वर्टिकल एंगल थीटा है, ठीक है, ये दिया है हमको, ये थीटा एंगल है, ये लेंथ एल है, दिया है हमको। अब ये बताओ अगर ट्रिग्नोमेट्री लगाएं ये कितना हो जाएगा? एल कॉस थीटा एक, और ये कितना हो जाएगा? एल साइन थीटा। तुम ट्रिग्नोमेट्री लगा सकते हो, L cos theta L sine theta, है ना। पी क्या होता है? एच साइन थीटा। ये पी है, ये एच है, एंगल के सामने वाला क्या होता है? पी। तो हमारी रेडियस कितनी आ गई? एल साइन थीटा। तो रख लेते हैं, यूज़ करेंगे, यूज़ करेंगे। इसको हटा रहे अभी, जगह नहीं है। लेंथ हमारी कितनी है? एल। अब ये बताओ अगर ये गोल गोल घूम रहा है तो कौन घुमा रहा है इसको? रस्सी घुमा रही है, रस्सी काट दो खत्म हो जाएगा सब। तो टेंशन के दो कंपोनेंट हैं गाइस, कितने? दो। इस तरफ कितना है? ये थीटा है, ये थीटा है। इस तरफ कितना हो जाएगा? टी कॉस थीटा। इस तरफ कॉस तो इस तरफ क्या हो जाएगा? इस तरफ कितना हो जाएगा? टी साइन थीटा। अगर नीचे नहीं जा रहा है तो नेट फोर्स वाई में कितना है? जीरो। वाई में नेट फोर्स कितना है? जीरो। जितना फोर्स ऊपर उतना फोर्स नीचे। ये थीटा, ये थीटा, टी कॉस थीटा। तो T cos theta equal to M G. ये बन गया पहली इक्वेशन। और गोल गोल कौन घुमा रहा है? जो सेंटर की तरफ लग रहा है, centripetal force, T sine theta. तो टी साइन थीटा प्रोवाइड कर रहा है M V square upon R. अभी आर की वैल्यू पुट कर देंगे बाद में। मारो डिवाइड, काट दो, तो T sine theta upon T cos theta M V square upon R M G, है ना, आर है वो, साइन अपॉन कॉस टेन आ गया, tan theta is equal to V square upon R G. कट्टा पिट्टी करो, क्यों आर स्मॉल are लिख लेते हैं, V square upon R G. अब आर कितना था? एल साइन थीटा, तो इसको साइन अपॉन कॉस लिख लो, फालतू में कट्टा पिट्टी होगी। अरे यार, sine theta upon cos theta is equal to V square upon L <clears throat> एक मिनट, टेन थीटा, एक मिनट रुक जाओ, L cos theta T sine theta upon T cos theta M V square upon R M G V square by R G tan theta. अरे कट क्यों नहीं रहा? टाइम पीरियड कितना आ जाएगा? टू पाई आर वी। चलो ठीक है, वी निकाल लेते हैं पहले। ये हमारा थीटा है, ये टी है, ये थीटा, ये थीटा है, T cos theta, T sine theta, कोई दिक्कत नहीं है। टी कॉस थीटा किसके बराबर है? एम जी के, ठीक है। टी साइन थीटा क्या प्रोवाइड कर रहा है? M V square by R, ठीक है। दिस अपॉन दिस करेंगे, साइन अपॉन कॉस टेन हो जाएगा, और साइन के सामने वी स्क्वायर अपॉन आर, नीचे आएगा एम जी, ठीक है। और एल, ये लेंथ एल है, एल साइन थीटा है, चलो उसको बाद में पुट करते हैं, अभी आर रहने दो उसको, आर रहने दो। वी आ गया sine upon cos ten R G tan theta, ठीक है, आर जी टेन थीटा। अब अगर तुमसे कोई टाइम पीरियड पूछे, क्या पूछे? टाइम पीरियड। टाइम पीरियड क्या हो जाएगा? टाइम पीरियड क्या होता है भैया? टाइम पीरियड यार टेंशन नहीं, टाइम पीरियड लिख लो, distance upon speed, distance upon speed. तो two pi R, two pi R upon speed V रख दो, टू पाई आर, वी कितना है? Under root R G tan theta. Question इसी पे आता है, किस पे? टाइम पीरियड पे। तो टू पाई आर, आर से आर कट जाएगा, टू पाई आर से आर कट जाएगा, R by G tan theta. अब आर की वैल्यू पुट कर देते हैं। आर कितना था? आर कितना था? कहाँ गया R? L sine theta put करते हैं, ओ नो नो तो टाइम पीरियड आ गया हमारा two pi L sine theta L sine theta upon G tan theta. G tan कितना है? Sine theta upon cos theta तो टाइम पीरियड आ गया two pi under root L cos theta upon G. भैया इसको ऐसे ऐसे भी लिखते हैं, two pi under root L perpendicular by G. ये कितनी लेंथ है? क्यों ये कितनी है? L cos theta, perpendicular length, ठीक है, या वर्टिकल लेंथ, वर्टिकल लिख लो। जो सिंपल पेंडुलम होता है, कौन सी लेंथ है ये? वर्टिकल। जो सिंपल पेंडुलम होता है उसका टाइम पीरियड क्या होता है सिंपल पेंडुलम का? शायद कभी सुना हो तुमने, आगे आएगा। टाइम पीरियड क्या होता है? Two pi under root L by G, जो उसकी लेंथ होती है, ये वाला, ये वाला पेंडुलम हिप्नोटाइज करने वाला है ना, घड़ी वाला। सेम फॉर्मूला बन गया। अब याद करना है कर लो, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है इस पे। लेंथ वर्टिकल वाली कौन सी है? एल कॉस थीटा, और इसको ऐसे ही याद कर लो, है ना, फालतू में खिच्ची पिच्ची मत करो। लास्ट टॉपिक है सूडो फोर्स का, कल पढ़ाएँगे सूडो नहीं, sorry sorry guys, centrifugal force, fancy name for a pseudo force, है ना। कितना टाइम रह गया है? तीन मिनट रह गए हैं। हे भगवान, भाई ऐसा है देखो, रोड पे मोड़ते हैं फ्रिक्शन की वजह से, किसकी वजह से? फ्रिक्शन की वजह से। अगर फ्रिक्शन ना हो, लेट से ना हो, तो कैसे मोड़ोगे? फिर सर जी खत्म है कहानी। ऐसा नहीं है, जुगाड़ है एक। रोड टेढ़े कर देते हैं, मुड़ रहा है, गोल रोड है, उसको टेढ़ा कर दिया है, देखो बस <laughs> ये वही है, ये थोड़ा वैसा देखो, एक नॉर्मल रोड हो गया, एक वो वाला रोड हो गया, कौन सा वाला? वो मौत का कुआँ, ये बीच का है ना, ये ना ये नहीं, बीच का, ठीक है। रोड टेढ़ा कर देते हैं, देखो यहाँ रोड टेढ़ा है, थोड़ा टेढ़ा है, बैंक बोलते हैं, बैंकिंग। ये मुड़ने में हेल्प करता है, कैसे देख लेते हैं। ये मुड़ने में हेल्प करता है, देखो रोड गोल गोल है पर उसको थोड़ा मोड़ दिया है, विजिबल है ये? हाँ विजिबल है। अब देखो ऐसा है, गाड़ी सर्कुलर मोशन में घूम रही सर्कुलर ट्रैक पे, पर ट्रैक टेढ़ा है, मान लो फ्रिक्शन नहीं है, क्या मान रहे हैं? फ्रिक्शनलेस है, म्यू जीरो है, तो कौन मोड़ेगा, कौन हेल्प करेगा हमारी? देखो ये देखो, दिख रहा है, हाँ दिख रहा है। भैया नॉर्मल फोर्स कौन हेल्प करेगा? नॉर्मल फोर्स अब ये एंगल अगर थीटा है, एक काम करते हैं, फिर से बनाते हैं फिगर। नहीं दिख रहा है, लाल रंग का है तो लास्ट टाइम ये एंगल अगर थीटा है हाँ ये दिख रहा है, ये दिख रहा है। या एक काम करते हैं, यहाँ कर देते हैं। हाँ ये छोटा अभी यहाँ करते हैं। ये एंगल हमारा नॉर्मल फोर्स है। हाँ। सॉरी सॉरी एक मिनट एक मिनट गाइस आप ठीक। हाँ। ठीक है। ये एंगल थीटा है, ये 90 माइनस थीटा है, ये थीटा है। तो ये एंगल हो जाता है थीटा। क्या कर दिया आपने? देखो, ये वर्टिकल डाला, ये नॉर्मल फोर्स है, ये थीटा है, ये कितना है? ये 90 माइनस थीटा कितना है ये? 90 माइनस थीटा। अब ये वर्टिकल डाला है ऐसे, ये वाला ऐसे है, ये पूरा 90 है तो ये कितना हो जाएगा? Theta. 90 minus theta theta. Vertically opposite angle ये भी कितना हो जाएगा? थीटा। ठीक है, अब कितने फोर्स लग रहे हैं? कितने फोर्स लग रहे हैं बॉडी पे? पूरी मैथ लगा के थीटा आ गया। ये तुम्हें पसंद नहीं आ रहा, लो। Theta theta 90 minus theta theta. ठीक है, क्योंकि ये ये और ये 90 पे है और वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल भी किस पे है? 90 पे। ठीक है, यहाँ गंदगी नहीं कर रहे। अब कितने फोर्स लग रहे हैं बॉडी पे? एक नॉर्मल लग रहा है सरफेस के परपेंडिकुलर, और एक भगवान का दिया एमजी कहाँ लगता है? नीचे। कहाँ लगता है? नीचे। अब नॉर्मल टेढ़ा है तो गाड़ी ऊपर नीचे नहीं हो रही है, तो नॉर्मल का एक टुकड़ा जो है एन कॉस थीटा, वो किसको बैलेंस करे है? एम जी को। तो हम लिख सकते हैं N cos theta equal to M G ठीक है? N cos theta is equal to M G गाड़ी ऊपर नीचे नहीं हो रही है, देखो। गाड़ी ऊपर नीचे नहीं हो रही है, ठीक है? इतना फोर्स ऊपर नॉर्मल कंपोनेंट जो होगा नॉर्मल कंपोनेंट जो होगा, ऊपर वाला किसको बैलेंस करेगा? एम जी को। एन कॉस थीटा किसके बराबर है? एम जी के। और नॉर्मल का एक ये वाला कंपोनेंट भी है, ये वाला कंपोनेंट भी है। यहाँ कितना है? इस तरफ़ कॉस है तो इस तरफ़ कितना होगा? साइन। इधर कितना लग रहा है normal component? N sine theta. और गाइस गाड़ी ऐसे घूम रही है, इधर जो फोर्स लग रहा है वो कहाँ लग रहा है? सेंटर की तरफ़। इधर तो लग रहा है क्या? एन साइन थीटा। वो क्या प्रोवाइड कर रहा है? सेंट्रीपिटल फोर्स। दिख रहा है? क्या प्रोवाइड कर रहा है? सेंट्रीपिटल फोर्स। तो जुगाड़ लगा लिया अपन ने। तो नॉर्मल के दो टुकड़े हो गए। एक टुकड़ा एमजी को बचा, रोक रहा है कि गाड़ी नीचे ना जाए, है ना? और एक बैलेंस कर रहा है एमजी को, और एक टुकड़ा हमें क्या प्रोवाइड कर रहा है? Centripetal force. N sine theta हमें क्या प्रोवाइड कर रहा है? M V square by R. Second और फ़र्स्ट को डिवाइड मारो, साइन अपॉन कॉस टेन हो जाएगा, जो पहले किया था। एन एन कट जाएगा, M V square by R, M G नीचे, this upon this, M M cut गया, टेन थीटा कितना आ गया? V square by R G. तो वी आ गया आर जी टेन थीटा। मतलब अगर रेडियस जो है, वी जो आया कितना आया? आर जी टेन थीटा। तो अगर रेडियस are है तुम्हारा, कितना है? आर आर, और ग्रेविटी जी है, और इंक्लाइन जो है वो थीटा है। इंक्लाइन कितना है? थीटा। इंक्लाइन थीटा पे। तो कितनी स्पीड चक्कर लगाएँ, कितनी स्पीड चक्कर लगाएँ कि ना ऊपर जाएँ ना नीचे जाएँ? आर जी टेन थीटा। अगर स्पीड इससे कम होगी तो नीचे आओगे, और स्पीड ज़्यादा होगी तो बाहर निकल जाओगे। ठीक है, ये बात समझ में आती है? क्योंकि स्पीड भाई बात चिकना है, पूरा चिकना है, चिकने में गाड़ी खड़ी हो पाएगी ये बताओ? नहीं हो पाएगी। मतलब स्पीड ज़ीरो है तो नीचे आ जाओगे। चिकना है, फ्रिक्शन नहीं है चचा, चिकने में गाड़ी खड़ी हो पाएगी? नहीं, तो नीचे आ जाओगे। तो मतलब कम स्पीड पे नीचे आ जाओगे, ज़्यादा स्पीड पे बाहर चले जाओगे। तो इतनी स्पीड दौड़ाना पड़ेगा।
अगर v इससे ज़्यादा है, अगर v इससे ज़्यादा है, कहाँ चले जाओगे? रो आउटवर्ड्स, तुम्हारा इनर्शिया तुमको बाहर फेंक देगा। और v अगर इससे कम है तो स्लाइड डाउनवर्ड्स, नीचे आ जाओ। लेकिन कभी लाइफ में ऐसा होता है कि फ्रिक्शन ना हो? रियल में फ्रिक्शन होता है और फ्रिक्शन की वजह से हमें एक वेलोसिटी की रेंज मिल जाती है, वो हम नेक्स्ट क्लास में समझाएँगे, ठीक है। आज के इतना काफ़ी है। तो अगर तुम्हें थीटा दिया है, आर दिया है, जी दिया है, तो इतनी स्पीड से दौड़ना है, अगर इससे ज़्यादा कम हुई तो गड़बड़ हो जाएगी। तो कर मनाओ, रियल वर्ल्ड में चिकना नहीं होता, फ्रिक्शन होता है। और तुमसे कोई कह देगा 40 किलोमीटर पर आवर से जाओ, हल्की सी कम ज़्यादा हुए चले जाओगे, ये तो यार ये तो बहुत रिस्क है तो, है ना। चलो, A car of mass 250 kg negotiates a banked curve of radius 90। तुम्हें मास दिया है, तुम्हें रेडियस दी है, बैंकिंग थीटा दिया है 45 डिग्री, स्पीड पूछी है। देखो ये फॉर्मूला देख लो एक बार, क्या आया, tan theta is equal to V square upon R G. Conical pendulum पे आओ, कोनिकल पेंडुलम पे आओ, ये क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है देखो, क्या लिखा है ये, सेम नहीं है। जो फॉर्मूला यहाँ है वही फॉर्मूला वहाँ है, बैंकिंग ऑफ द रोड पे। तो एक बार बैंकिंग ऑफ द रोड में चिकना वाला हो गया है, रफ वाला रह गया है, तो एक बार हम फिर से रिकैप करवाएँगे, ठीक है। कंसेप्ट क्या है, रोड टेढ़ा करने से क्या हुआ, हमें नॉर्मल के एक टुकड़े ने क्या प्रोवाइड कर दिया, सेंट्रिपिटल फोर्स। जो नॉर्मल सीधा होता है ऊपर को, इस बार वो टेढ़ा हो गया, तो उसका एक कंपोनेंट कहाँ आ गया, सेंटर की तरफ, और एक कंपोनेंट किसको बैलेंस कर रहा है, एमजी को, जो रस्सी में हो रहा है। देखो टेंशन का एक कंपोनेंट क्या प्रोवाइड कर रहा है, सेंट्रिपिटल फोर्स, एक कंपोनेंट क्या प्रोवाइड कर रहा है, एमजी को बैलेंस कर रहा है। सेम वही डिट्टो, ऊपर कॉस सेंटर की तरफ साइन, देखो ऊपर कॉस सेंटर की तरफ साइन, सेम फॉर्मूले, तभी फॉर्मूला सेम आया स्पीड का, आर जी टेन थीटा, ठीक है। क्वेश्चन कहाँ है, रफ वाला हम अगली बार करवा देंगे नेक्स्ट क्लास में, वो तो उसमें टाइम लगेगा, समझना है उसमें, सॉल्विंग कुछ नहीं है, समझना है बस। चलो बस 2 मिनट और। तो भैया वी कितनी आती है, R G tan theta mass से मतलब ही नहीं है। आर कितना है? आर कितना है वही रेडियस नब्बे। जी दस। टेन फोर्टी फाइव कितना होता है? One. Root nine hundred. Thirty metre per second. खत्म। रेट रोड टेढ़ी क्यों की? क्योंकि नॉर्मल के कंपोनेंट ने मुड़ने में हेल्प कर दी एज्यूमिंग फ्रिक्शन नहीं है, लेकिन फ्रिक्शन होता है। तो रफ वाला केस अगली बार सूडो फोर्स भी अगली बार। चलो। Good night take care good night नहीं सॉरी गुड मॉर्निंग चल रही है। हमारी गुड नाइट।